वेलकम फ्रेंड, स्मार्ट एंड टेकी श्टडी यूट्व चनल में आपका स्वागत है सो फ्रेंड, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ाता नंबर सीरीज के बारे में और आज हम पढ़ेंगे कलेंडर इसमें हम आज बेसिक कवर करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम बेसिक टू एडवांस के कोश्चन करेंगे जो की प्रिवियस SSC, CHSL, CGL और रेलवे में पूछे गए हैं सो फ्रेंड, टूडे वी आर डिसकस बेसिक ओफ कलेंडर सो फ्रेंड, जैसी के आप जानते हैं कि कलेंडर में नॉर्मल एर 365 डेज का होता है, और लीप एर 366 डेज का होता है लीप एर एवरी 4 येर्स के बाद रिपिट होता है, और लीप एर में टोटल किने डेज होते हैं? 366 डेज, और फरवरी में लीप एर में 29 डेज होते हैं कलेंडर एर में जो लीप एर होता है, वो एवरी 400 साल के बाद में आता है सो फ्रेंड, कलेंडर में सबसे बेसिक जो कोश्चन पूछा दाता है हाव तो कल्कुलेट नमबर ओफ ओट डेज सो दोस्तों, अभी हम देखते हैं कि नमबर ओफ ओट डेज कैसे कल्कुलेट करते हैं इन जन्वरी मन्थ आपको बता कि टोटल डेज कितने होते हैं 31, फैब में 28, मार्च में 31, एपरेल में 30, माई में 31, जून में 30, जुलाई में 31, ओगेस्ट में 31, सेप्टमबर में 30, ओक्टूबर में 31, नॉम्बर में 30, ओड़ी समबर में कितने होते हैं 31, सो सभी मन्थ में नमबर ओफ ओट डेज कैसे कल्कुलेट करें आपको सबसे पहले क्या करना है जो भी डेज हैं आपको 7 से डिवाइड करना है 7 से डिवाइड करने वाद जो भी रिमेंडर होगा वो क्या होगा, उस मन्त का ओट डेज होगा जैसे कि जनुवरी में रिमेंडर कितना बच्चा? 3, फैम में 2 अब अगर यहां यहीं पर क्या होता? फैम में 39 डेज तो रिमेंडर कितना होता? 1 31 वाले में किना होगा? 3, इन में 2 माई में 3 जून में 2 जुलाई में 3 अगस्त में 3 सेप्टमबर में 2 अक्टूबर में 3 नॉम्बर में 2 और दिसम्बर में 3 जैसे कि फ्रेंड आप जानते हैं कि नॉर्मल यहर में टोटल डेज कितना होते हैं? 365 अगर आप इसको 7 से डिवाइड करते हैं तो आप इसका रेमेंडर कितना बज़ता है? और लिप यहर में टोटल किने होते हैं? 366 डेज 7 से आप डिवाइड करोगे तो कितना? 2 ओट डेज इन दोनों का मतलब क्या है? कि 1 का क्या मतलब है? जैसे कि आपको पता है कि 1 जनवरी 2020 को क्या था? वेटनेस देता और यह 2020 कैसा है? लिप यर लिप यर की पहचान कैसे है? कि आपकी लाष्ट की दो डिजिट किसी डिवाइड हो नीची? चार से और अगर चार सो से डिवाइड होता है वो भी क्या है? जैसे कि एक जनवरी 2019 को क्या है? ट्यूजडे वैसे ही एक जनवरी 2020 को आपको पता चला कहता वेटनेस दे क्यों था? क्योंकि यह नॉर्मल यह और नॉर्मल यह में किरने का चेंज़ होता है एक लेकिन एक जनवरी 2019 को ट्यूजडे है इट मिन्स जो नॉर्मल यह होगा नॉर्मल यह में फर्स्ट डे और लास्ट डे क्या होता है सेम होता है ट्यूजडे ही ट्यूजडे ही और ऐसे अगर आप लीप यह की बात करेंगे तो एक जनवरी 2020 को क्या है? वैडनेस डे वाट आप 31 दिसंबर 2020 को कौन सा डे होगा? थर्स्ट डे होगा लीप यह में क्या होता है? कि लीप यह में फर्स्ट डे और लास्ट डे क्या होता है? सेम नहीं होता है और जब कि नॉर्मल यह में फर्स्ट डे और लास्ट डे क्या होगा? सेम होगा अब आपको calculate करने है कि number of leap year कितने है range आपको पता करने है कितने से कितने तक कितने leap year होंगे जैसे कि आप से पूछा जाए कि 2000 से ले करके 2045 तक कितने leap year है तो आप इन दोनों के बीच में leap year कैसे बताएंगे दो हजार च्यार एक leap year है ऐसे ही आठ है बारा है 16 है बीस है चोबिस है अठाइस है बत्तिस च्छतिस चालिस और च्वालिस यह सभी क्या होंगे लिप year जो कि हर एक चार साल बाद आते हैं तो एक दो तीन चार पांच चैसाथ आठ नो दस ग्यारा तो टोटल कितने होए ग्यारा लिप यह अगर आप काउंट किए अगर आप काउंट नहीं करोगे तो आप आसानी से कितनी जल्दी कर सकते हैं कुई जूम नहीं होगा टा 1 जनवरी 2006 को संडी है अब आप से पूछा जाए कि 31 जनवरी 2006 को कौन सडी होगा ता आप कैसे बताते हो आपको बताना कि इन दोनों हैडेज में कितने का डियुपारेंस है साथ से रिमाटर्टर के तिना बचा है दो ओड़ चेंज़ मतलब संड़े से दो आगे क्या होगा तूजडे यहां को फ्ररेंड आज से प्टों करते हैं आख फ्टों थीचिर करेंगे जिसे वारी वाराइटे जी question लेके आएंगे जिसमें आपके हर एक doubts soul हो जाएंगे आसानी से और उसके बाद आप fully confident होकर के कोई भी calendar के question को 30 second में minimum और maximum 40 second में आप question को कर सकते हो thank you friend and subscribe our YouTube channel for next update and more updated videos